ॐ प्रथमं शैलपुत्री च द्वितीयं ब्रह्मचारिणी तृतीयं चंद्रघंटेति कुष्मांडेति चतुर्थिकम् पंचमं स्कंदमातेति षष्ठं कात्यायनीति च सप्तमं कालरात्रीति महागौरीति चाष्टमम् नवमं सिद्धिदात्री च नवदुर्गाः प्रकीर्तितः। उक्तान्येतानि नमानि ब्रह्मणेव महात्मना। ॐ दधाना करपद्माभ्याम् अक्षमालाकमण्डलू देवी प्रसीदतु मयि ब्रह्मचारिण्यनुत्तमा। नवरात्र पर्व के दूसरे दिन mata brahmcharini की पूजा अर्चना की जाती है। साधक इस दिन अपने मन को मां के चरणों में लगाते हैं। ब्रह्म का अर्थ है तपस्या और चारिणी यानी आचरण करने वाली। इस प्रकार ब्रह्मचारिणी का अर्थ हुआ तप का आचरण करने वाली। पूर्व जन्म में इन देवी ने हिमालय के घर पुत्री रूप में जन्म लिया था और नारद जी के उपदेश से भगवान शंकर जी को पति के रूप में प्राप्त करने के लिए घोर तपस्या की थी। इस कठिन तपस्या के कारण इन्हें तपश्चारिणी अर्थात ब्रह्मचारिणी नाम से अभिहित किया गया। 1000 वर्ष तक इन्होंने केवल फल फूल खाकर बिताए और 100 वर्षों तक केवल जमीन पर रहकर शाक का निर्वाह किया। कुछ दिनों तक कठिन उपवास रखे और खुले आकाश के नीचे वर्षा और धूप के घोर कष्ट सहे। 3000 वर्षों तक टूटे हुए बिल्व पत्र खाए और भगवान शंकर की आराधना करती रहीं। इसके बाद तो उन्होंने सूखे बिल्व पत्र खाना भी छोड़ दिए। कई हजार वर्षों तक निर्जल और निराहार रहकर तपस्या करती रहीं।
पत्तों को खाना छोड़ देने के कारण ही इनका नाम अपर्णा पड़ गया। कठिन तपस्या के कारण देवी का शरीर एकदम क्षीण हो गया। देवता, ऋषि, सिद्धगण, मुनि सभी ने ब्रह्मचारिणी की तपस्या को अभूतपूर्व पुण्य कृत्य बताया, सराहना की और कहा, हे देवी, आज तक किसी ने इस तरह की कठोर तपस्या नहीं की। यह तुम्ही से ही संभव थी। तुम्हारी मनोकामना परिपूर्ण होगी और भगवान चंद्रमौली शिवजी आपको पति के रूप में प्राप्त होंगे। तब तपस्या छोड़कर अब आप तपस्या छोड़ दीजिए और घर लौट आइए। जल्द ही आपके पिता आपको बुलाने के लिए आ रहे हैं। mata brahmcharini जड़ में ज्ञान का प्रस्फुरण, चेतना का संचार, भगवती के दूसरे रूप का प्रादुर्भाव है। जड़ चेतन का संयोग है। प्रत्येक अंकुरण में इन्हें देख सकते हैं। ऐसी mata brahmcharini को मैं सादर प्रणाम करता हूँ। आयुर्वेद से नवदुर्गा 9 दिन की देवियां किस प्रकार से संबंधित है, आयुर्वेद इनके विषय में क्या बोलते हैं, इसको भी हमने हमारे इस श्रृंखला के अंतर्गत लिया हुआ है। ब्रह्मचारिणी माता ब्राह्मी, जो ब्राह्मी औषधि है वो ब्रह्मचारिणी माता के द्वारा प्रदान की हुई है, उनके द्वारा दी हुई है। ब्राह्मी जो औषधि है वो आयु व याददाश्त बढ़ाकर रक्त विकारों को दूर कर स्वर को मधुर बनाती हैं। इसीलिए इस औषधि को सरस्वती भी कहा जाता है। mata brahmcharini जी की जय। धन्यवाद।